हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो फिर विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्य पत्रक 94 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, आज के इस कार्यपत्रक में हम भिन्न संख्याओं और दशमलव संख्याओं के बारे में समझ बना पाना सीखेंगे। इसके बारे में बच्चों, भिन्न संख्याओं और दशमलव संख्याओं के बारे में सीखेंगे। देखो बच्चों, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं को संख्या रेखा पर दर्शाइए। हमें क्या करना है बच्चों, जो हमारे सामने दशमलव संख्या दी गई है उनको संख्या रेखा पर बताना है। देखो बच्चों, पहला प्रश्न है जीरो दशमलव पांच, यानी कि बच्चों जीरो के बाद कितना, पांच। तो बच्चों जीरो के बाद पांच देखो, एक दो तीन चार और पांच, तो बच्चों यहां पर आ जाएगा जीरो दशमलव पांच। दूसरा है बच्चों एक दशमलव नौ, यानी बच्चों एक के बाद नौ, ठीक है। तो बच्चों एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ और नौ, तो बच्चों एक के बाद नौ यहां पर आ जाएगा एक दशमलव नौ। तीसरा है बच्चों दो दशमलव पांच, यानी बच्चों दो के बाद पांच, तो एक दो तीन चार और पांच, तो बच्चों दो के बाद पांच यानी कि दो दशमलव पांच। चौथा है बच्चों एक दशमलव छह, यानी बच्चों एक के बाद छह स्थान, एक दो तीन चार पांच और छह, यहाँ पर हो जाएगा बच्चों एक दशमलव छह। पांचवा है बच्चों तीन दशमलव सात, यानी तीन के बाद सात स्थान, एक दो तीन चार पांच छह और सात, यहाँ पर हो जाएगा बच्चों तीन दशमलव सात। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या दो, नीचे दी गई दशमलव संख्याओं को स्थानीय मान सारणी के अंदर लिखना है। देखो बच्चों, पहली संख्या है पैंतीस दशमलव आठ तीन जीरो, तो बच्चों सैकड़ा का अंक कितना है जीरो, दहाई का अंक कितना है तीन, इकाई का अंक पांच। फिर बच्चों दशांश, दशांश का मतलब है दशमलव के बाद पहला अंक, दशमलव के बाद पहला अंक कितना है आठ। फिर बच्चों शतांश यानी दशमलव के बाद दूसरा अंक कितना है बच्चों तीन। और अगला है सहस्त्रांश यानी दशमलव के बाद तीसरा अंक, वो कितना है बच्चों जीरो है। ठीक है, इसी तरह बच्चों दूसरे प्रश्न में देखो, सैकड़ा का अंक जीरो, दहाई का अंक एक, इकाई का अंक आठ, फिर दशांश का अंक तीन, शतांश जीरो और सहस्त्रांश कितना है दो। तीसरा बच्चों सैकड़ा का अंक कितना है पांच, दहाई का एक, फिर इकाई का पांच, दशांश कितना है एक, शतांश कितना है छह और लास्ट में है सहस्त्रांश, वो कितना है जीरो। अगला बच्चों चौथा, यहाँ पर देखो सैकड़ा का अंक दो, दहाई का एक, इकाई का छह, दशांश का तीन, शतांश का सात और सहस्त्रांश का कितना है दो। अगला बच्चों पांचवा, सैकड़ा का सात, दहाई का छह, इकाई का आठ, इधर जीरो जीरो और बच्चों दो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित को दशमलव रूप में क्या करना है बच्चों? लिखना है। क्या लिखना है बच्चों? दशमलव रूप में। जैसे पहली संख्या देखो बच्चों 310 और फिर 8। बच्चों देखो सैकड़ा का अंक कितना है? तीन, दहाई का एक, इकाई का आठ। फिर बच्चों दशांश कितना है? दशांश है बच्चों जीरो, शतांश कितना है? पांच, और बच्चों सहस्त्रांश कितना है? तीन। तो संख्या क्या बन गई? तीन सौ अठारह दशमलव जीरो पांच तीन। इसी तरह बच्चों दूसरा देखो, देखो दहाई का अंक कितना है? नौ, दहाई का अंक नौ, इकाई का अंक कितना है बच्चों? पांच, इकाई का अंक पांच, फिर दशमलव, फिर दशांश का कितना है? एक, और फिर बच्चों शतांश का अंक भी कितना है? एक। तो कितना लिखेंगे बच्चों? बच्चों हम इसको लिख देंगे पिचानवे, कितना लिखेंगे बच्चों? पिचानवे दशमलव पिचानवे दशमलव एक एक। कितना लिखेंगे? पिचानवे दशमलव एक एक। आगे बच्चों तीसरा कितना दिया हुआ है बच्चों? देखो यहाँ पर इकाई, दहाई और सैकड़ा का अंक जीरो है। फिर बच्चों दशांश का अंक कितना है? सात है। फिर शतांश का अंक कितना है? छह है, और सहस्त्रांश का अंक कितना है बच्चों? तीन है। ठीक है, तो बच्चों हम इसको कैसे लिखेंगे? लिखेंगे बच्चों शून्य दशमलव, क्या लिखेंगे बच्चों? शून्य दशमलव सात छह तीन। बच्चों दशमलव के जो बाद वाले अंक होते हैं उनको क्या लिखते हैं? एक एक लिखते हैं। तो सात दशमलव शून्य दशमलव सात छह तीन कितना लिखेंगे? शून्य दशमलव सात छह तीन। अगला बच्चों देखो यहाँ पर दहाई का अंक कितना है? पांच, इकाई का अंक कोई नहीं है यानी जीरो। फिर बच्चों दशांश का अंक जीरो, फिर शतांश का अंक तीन और सहस्त्रांश का अंक एक। तो बच्चों कितना लिखेंगे इसे? इसे लिख देंगे बच्चों पचास, कितना लिखेंगे बच्चों? पचास दशमलव पचास दशमलव शून्य तीन एक। क्या लिखेंगे? पचास दशमलव शून्य तीन एक। ठीक है, आगे बच्चों पांचवा प्रश्न है। देखो सैकड़ा का अंक कितना है? दो, दहाई का अंक तीन, इकाई का अंक जीरो, दशांश का अंक जीरो और शतांश का अंक चार। ठीक है, तो बच्चों कितना लिखेंगे? लिख देंगे बच्चों दो सौ तीस। कितना लिखेंगे बच्चों? दो सौ तीस दशमलव दो सौ तीस दशमलव शून्य चार। कितना लिखेंगे? दो सौ तीस दशमलव शून्य चार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित को दशमलव रूप में व्यक्त कीजिए। तो पहला देखो चार सही तीन बट्टा दो। तो बच्चों पहले क्या करेंगे, इसको साधारण भिन्न में बदलेंगे। दो का गुणा चार से कितना हो गया? आठ। आठ में कितना जोड़ना है? तीन। तो कितना हो जाएगा बच्चों? ग्यारह बट्टा दो।
और बच्चों ग्यारह में दो का भाग देंगे तो ये हो जाएगा बच्चों पांच दशमलव पांच। कितना होगा? पांच दशमलव पांच। दूसरा बच्चों देखो, पांच का गुणा दो से कितना हो जाएगा? दस। दस में कितना जोड़ना है? तीन। कितना हो जाएगा? तेरह बटे में पांच। बच्चों तेरह में पांच का भाग देंगे कितना जाएगा बच्चों? दो दशमलव छह। कितना जाएगा? दो दशमलव छह। कैसे भाग देना है? देखो बच्चों तेरह में भाग देना है पांच का, तो पांच दूनी दस है ना, पांच दूनी दस, ऊपर से कितना बचा? तीन। बच्चों पांच का भाग तीन में नहीं जाता, इधर उतारेंगे जीरो, इधर कितना उतरेगा? दशमलव, पांच छंग तीस, ठीक है, तीस में से तीस जाएगा तो बच्चों जीरो। अगला देखो सात बट्टा नौ, बच्चों सात में नौ का भाग देंगे तो कितना होगा बच्चों? जीरो दशमलव सात सात। कितना होगा? जीरो दशमलव सात सात। अगला बच्चों चौथा देखो, नौ का गुणा एक से नौ, बच्चों नौ में कितना जोड़ना है? आठ, कितना हो जाएगा? सत्रह। सत्रह बट्टे में नौ, सत्रह बट्टे में नौ कितना आएगा बच्चों? एक दशमलव आठ, ठीक है। अगला बच्चों पांचवा, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह में कितना जोड़ना है? दो, सत्रह बट्टे में तीन, कितना होगा बच्चों? ये हो जाएगा पांच दशमलव छह छह। अगला छठा बच्चों सोलह बट्टे में पच्चीस, कितना होगा? जीरो दशमलव छह चार। कितना होगा? जीरो दशमलव छह चार। तो इस तरह बच्चों हमने कार्य पत्रक 94 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।